मैं आपको ऐसे जगह लेकर जाओंगा तो मेरे दिल के दिल के बहुत करीब है कि अरे किस्ता हुआ है तो अभी टाइम हो रहा है वजर अ क्यार? वजर दिल के 20 में किस्ता है यहर्क scholarships मैं तुड़ देर और सुच Unity 13 स्वातिन तक मैं थोड़ अर सव्सक्ता वह जो सकता हुआ है क्यों कि तब तक नंदर अने तयार होगी मे बस ताइम है और अब फिर मैं तयार होगा जूह झानि अटे लगता हैं अटेचितार मिंगते हैं 40 मिंट मुझे टेरा नहीं लगते हैं फाइव मिनट से गुड़नाइट फाइलि पीरको होशाया है उस वक्तों पूट ज्यादा नीन आली थी और नंद्रानी कर तक हाँ है अलो नंदरानी का तूसरा गहर है उसका रेस्ट्रों महाँपर अराम से तियार होती है और मैं बाहर बेट कर दो आज मैं आपको जितना ज्यादा हो सकते दिखाया हूंगा कि हमाजी रूटीन के सिर पेसे तो इंपॉसिबल है सब कुछ दिखाया हूं काम वड़ा सारे हो और बीच तो मैं हो गयानू तयार अरे कृट यो किति तर लेगी अपको तयारोण में 2 साल लग जेगे तीन साल लगBayंगें भूले इन iz Cliffshdela आप अपर आप अपर आप अपर आप अपर निलेश प्रभूजी वश्याप दिखाई निज रेक टेंशन अपर आप शर्माना कॉंट्विव कर सकते हूं आप जलती है कि फुरी लाइक लाना सो दन्यवार निलेश जी का नो फ्लैश लाइट अन करी मैं गाड़ें बाढ़ गया हूं यह निलेश है जो फ्लैश लाइट है यह सोल है सोल अब शिर्फ नंदरानी का बेट कर रहे हैं तीन मिनिट के अंदरानी आ गई तो ठीक है वरना वो घर पे ही परिक्रमा करेगी ऐसा हमने जूल बनाया है मुबारक हो सभी को नंदरानी तीन मिट से पहले ही पहुच गई है तो हम चल पड़े हैं परिक्रमा की और परिक्रमा मार्क पर जाएंगे अभी आपको कुछ नहीं दिखाई देरा काम चला लो बस मेरी अवास अब आप देखाई देगा आपको दर्शन कर लिए परिक्रमा मारक के यभी परिक्रमा शुरू कर दूंग अब बहुत ज़्यादा कलिप्स नहीं बना पूंगा फेमस इसकॉन मंदिर वाला चॉंक ऐसे कहीं से भी कर सकते हैं बढ़ हम यहां से कर रहे हैं परिक्रमा शूरू और तो चलिए शुरू करते हैं परिक्रमा स्टार्ट चैंटिक चैंकि वैप नो बातें नो फोन आड़े कृस्टा शुक्रिश्टा कर और दीा राधे किशोरी दया करो शामा लाडली दया करो शामा लाडली दया करो दया करो राधे दया करो करो क्या दया करो स्रीय यमिन अंधा मेद्धां मिल्था भी हम यम Omorya के दर्सण कर लिए जये श्रीय, मुने मुने चली प्रोक्षन करते हैं व्लॉग में हमेशा के लिए क्याद होगा ये प्रोक्षान हरी बोल जाय जाय श्री हमने हरी बोल हमसे दिन न कोई जग में बान दया की तनक धरो बान दया की तनक धरो राधे किशोरे दया करो शामा लाडले दया करो सदा धरी दीनन पैशामा सदा धरी दीनन पैशामा यह विश्वास जो मन ही खरो तो हमारी परीक्रमा अल्मॉस्ट होने वाली है और हमारी चांटे इंहीं मॉर्निंग की हो चुकी है बहुत तरह काम रहते हैं तो सबसे पहला बाउट जो काम करते हैं चलते-चलते वह है घजवर घीपा वीरी एक बहुत इत्षी आप है गीता बेस और इसमें श्रीला प्रभुपात की जो कमेंटरी है भगवर गीता पर वो इसमें दियो ही है और भी बहुत सारे वर्षीज और बहुत सारे रेफरेंशिज हैं तो इजी हो जाता है चलते-चलते पढ़ना अब ही मैं थर्ड चेप्टर पर हूँ कर्मों के बारे में बताया गया और यग्य की इंपोर्टनस बताई है यह बड़ा कोइंचिडेंस है कि चार पास दिन के बाद हम यग्य करने वाले हमारा पहला माधवास फाउंडेशन का यग्य सर्व विक्नमिनाशक यग्य जिसमें आप सब भी पार्ट ले रहे हैं और जब हमारी प्योरिफिकेशन होती है तो हमको भक्ति पत्ष पे जाना अ जाने ही चाहिए विकॉज उससे आपकी प्योरिफिकेशन हंडेट परसेंड होगी और आपको भक्ति पत्म जाने के लिए मार्ग दर्शन मिलेगा तो हम कर रहे हैं फर्स सेप्टेंबर को जाके तो हो गई है चंटिंग पूरी बगगरगीता की रीडिंग पूरी और होने दिखाता हूं यहां से पास से आनंद बाति का अनंद बाति का परिक्रम मार्ग पढ़ता है और यह रहा हमारा मादवास फंडेशन का ओफिस तो जैसे कि मैंने आपको बताया चंटिंग पूरी हो जाए सुबा तो बहुत अची बात है उसके बाद थोड़ी सी रीडिंग हो फिंगर ने चीनी है ब्रौपूचा कि बताते है कि यह लीव इनकी जी स्मूधने से उस से ज्याधा स्मूध हो तहिं हमारी प्यार भीस लाला कृष्णा की फिंगर इस नहीं परिकरमा हो घए पूरी वान की क्रिपा से बहु निया पूरे करीओ नहीं हो सकती हमारी अचर्वार है नहीं है शूरू करने से पहले और बात पर करो अ क्रिपार एप एड से आया करो अ कि चले कि फुटेज खामखा वेस्ट ये व्लॉग में आएगी नहीं हरी चरण हो अरी हरी हरी चलो बटा कुड़ो जल्दी उड़ो सावाज तो हमारी सेवा शुरू होती है बच्चों को संभाल लेगी और यह हमारा हरिया है इसका स्कूल जाने का समय हो गया है चलो बटा कि जब बैट से उठो तो कोई सुष्टी नहीं मारने फिर उसके बाद उसके बड़ा बसे बैट से हटना है और पानी पीना है यहां प्रशादम की तायारी हो रही है चलो हरी बैडिंग करो अपनी उठाओ उसको शाबज उठते ही सबसे पहले आपको अपना बैड क्लियर क आत्ले के तो इसको वह जरूर संदा के एज है विचाने के छिड़े बहुत बढ़ी है हमें तो यह इस तरीका से हाब शांके निछे जट आप 俺 जब जब फोड़ा हूं यह थोड़ा थोड़ा है किसी और जगे तोड़ा यहां पे थोड़ा कहीं होर है हम जब तधा पॉंगें हमाय बेट धर कहा इंदर इतने बिस्किट हाते हो है इतने बिस्कित कालेता है यह इन दो भी ऑजय दोपना है चलो आपको ले चलते हैं हुआ वी दूद्ध सेवा में जो की हमारी फेवरिट सेवा मॉर्णिंग वाली चलो एक लो बढ़ शा था आया है कनया ने बुलाया है दावन की कुंज गलिन का सपना मुझे क्या खुब आया है आज देखते हैं माँ पर कौन आएगा मांसाम थर्षाbooks से और दोड़े,ुद बोड़े कखें पंजाब्सटां सोथ satisfaction वहागी कर पंगां पया था अने का आ आपक पंग्छों के आने का आमस्था देखे शांगे मसुने कि आने का अरीवो यह देक्ग्रॊर्षन कृश्ना रादे अब अब एक भी तो पॉपट हो गया है तो अब बुला का स्कूल ने कर पाए और को बताना तो वम इंवेटर लगवाएंगे अबर इंवेटर हो गए तो आप में से कोई बीटर के लिए तो इसक्रीन नम्प लिए उस पर कॉंटरेक्ट लिए बिंदा इंच वेट अचांस त अब यह सबैंके अब यह जो सब्सक्राइब यहां है अब यह सबीसे सेवा करांगे जोडरेक्ट अब अब यह सब्सक्राएं पूरी तोली बना अबने अपने हांवर ऑलकु कर ले गांग एंपला अलोडकिर लोग अजी नंदरा नी के पिता जी और बहता शिरी भी तो जिस घड़ी का इंतजार था वो आ गई है दूध हमारे बीच पहुंच गया प्रसादम भोग लगके और अब हमारा या प्रसादम बित्रन शुरू हो जाएगा अगर आप भी स्वायम सेवा करना चाहते हैं और जब भी आप रिंदावन में आएं सुवा सवा साथ बज़े हमारी यां सेवा होती है आप सभी इन्वाइटिड है कोई पैसा नहीं देना आपको मादवास फांडेशन का ओफिस है आनन्द बाति का परिए दिक्रमा मार्क पे सवा साथ बज़े आईए और अपने हातों से सादू संतों की सेवा किजिए इसका बहुत फुन्य मिलता है बहुत प्यूरिफिकेशन होती है आज बहुत सारे वक्त लोग आए है अरे वेदोर कुराणों में लिखा ये सीधानत है बिंदबन में दान करते माधव वासे देखे हम कुछ नहीं कर रहे हैं इस सब लोग मिल के करते हैं हमारे हमारे ज़रा भी कापलियत नहीं है योग्यता नहीं है तो वोता है कि बॉटल के अंदर अगर कुछ अला के बाहर ने निकल पाता न तो वैसे आप अंदर जा चुके अनके दिल में अभी बावान आए और और हम प्रात्ना करते हैं आप फिरिंदावन जल जल आते रहें दर्शन पाते रहें यहीं रह जाएं कि जब भी कोई आता है तो हस्ते हस्ते आता है और यहां से रोते रोते जाता है तो कि बहुत बात में जाके मिश करते इसको हम प्रात्ना करते कि आप हमीशा हस्ते रहें तो फाइनली दूद की सेवा हो गई है पूरी ये वो समय है जहांसे थोड़ी-थोड़ी हमारी जो है एनर्जी है तो शोनी शुरू होती है हमारी ओडिस को सब पता नहीं है अच्छा जूस्पीने जला भी बच्चों के स्कूल तो नहीं आज है अगर बच्चों का स्कूल है तो हम जूस्पीन नहीं जा पाएंगे नहीं बच्छों का स्कूल नहीं जा पाएंगे नहीं बच्छों का स्कूल नहीं होगा क्योंकि याज शूट है लेकिन लेकिन लेक्श्मी ने बताया कि वह बच्चों का स्कूल मानेज कर सकती है जो वो स्कूल से बहाद हमीं स्कूल क पड़ी सेवा हाँ हाँ हरी बाहर आजा चलती से पूटके लेकर भूकादर लाना इसको मैंचा हाँ हम लेड़ी है बज हम पांच में निगल रहा है तो ब्रेकफास जल्दबाजी में हो गया पांच में निगलेंगे बच्छों को लेकर स्कूल के लिए हरी चेरना बॉट स्व देखो शामवाला म। यह देखिए तयारी चल रही है श्रीश्री बंदावन धाम में ऍकॉल रागापूरा नहीं बिंदवन चंचे माने टिंचिमाнут जग मघाने वळा है र lazımइ कृष्णा है रेकृष्णा है अगर मैं सोंगा नहीं तो बाकी के सेवाइं मैं नहीं कर पाऊँगा तो मैं अब एक आदे खंटे का पावनाप लूँगा आपको ऐसे जगह लेकर जाओंगा तो मेरे दिल के दिल के बहुत करीब है आप सभी को आज दिखाऊंगा अब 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 मैं आपको इले चलूँगा उस जगह पे जादुवाला मंतर मार लेते हैं वैसे ही दिली पहुंचेगे तोड़ा है आपराकड़रा गिली गिली सुखी सुखी आपराकड़रा सुखी सुखी चूँगा तो दिल थाम के बैठ जाए सभी क्योंकि हम आगए एक बहुत ही ज़्यादा सुन्दर अब नहीं अब है जर मैं ऐसे करूँआ तब करूँगा तुम अभी सुख हो गे गिली गिली छू तो हम आ गए एक बहुत ही सुन्दर जगा पर मैं आपको दिखाने वाला हूं तब प्यूडिफुल प्लेस सबसे सुन्दर जगा माधवास फाउंडेशन की गोशाला तो यह है हमारी गोशाला और यह वो जगह है जो मैं आपको कब से दिखाना चाहता था कैसी लगी आपको अच्छी है ना आप इस वक जहां पर खड़े हो वह हमारी गोशाला का गेट और मैं इस वक जहां पर खड़ा हूं यह है गोशाला जहां पर बहुत बड़ा शेट बनने वाला है और जिसमें डे सारी गईया आकर रहेंगी और हमें मिलेगा उन सब भगईयों का सेवा करने का मौका हरी बोल शिजगव मैया की जै लेकिन मैं आपके पास आता हूं अभी आपको यहां पर कुछ नहीं दिख रहा वेल जब हम किसी चीज़ को इमाजिन करते हैं तब ही हम उसको सचाई में बदल सकते हैं माधवाज रॉक बैंड ने अगर यह चीज माधवाज रॉक बैंड के विवोस के थू नहीं करवाई तो फिर क्या फ़ाइदा माधवाज रॉक करते हैं हम भी उन कईयों की सेवा करते हैं जो कभी सड़क पर घूमा करती थी प्लास्टिक खाया करती थी और बहुत सारी पेन जहला करती थी मगर माधवास Foundation ने ये गोशाला तयार करी है जहां पर हम कईयों की सेवा करते हैं इस गवशाला के मैंने एक स्टोरी डाली थी मैंने आप सबसे पुछा था कि अंदाजा लगाईए कि ये गोशाला बनने के लिए कितना बजट लगेगा क्योंकि हमने ये फेबरेरी में जो एक एकड की जमीन है इसको मने माधवास Foundation के अंडर रजिस्टर करा लिया था आप सभी ने इसमें बह मुझे तो जटका लग गया जबर्दा जटका लगा तो जटका ऐसा लगा कि मुझे लग रहा था कि गोशाला बंजेगी भाई एक बांडरी लगानी है दिवार लगानी है तो शैड डाले में कितना खर्चा था है मैंने जो अंदाजा लगा था वो ये लगा था कि 10 से 15 ला खर्चा ओर ओरो और वह भड़ते बढ़ते वड़ते बढ़ते बढ़ते इस कितना पवंचिया कुछ वोग तर बहुत अच्छा माइस तो अकर अगर मेरे पस पाना होता खाल लोता बर बढ़तT sessions मैसिज कि तुरु फैदा था उन घुर्थ कि इस अंनाची कि तु जाए थाए ह। जए कि घड़नी वहाक है अजर में चन्रूर conven कि गैस मारा था सेस्पेंस फोडू तो आपको जटका आपको लगेगा तो बेसिकली गाइस जब हमने टोटल किया यहां बाउंडरी बनेगी शेट बनेगा इलेक्टरिशिडी का अरेंजमेंट होगा गईयों के लिए गोडाउन बनेगा जहां पर फूड स्टोर होगा माधवास की गोशाला के लिए हमें चाहिए एक करोड़ तीस लाक रुपे हमारे कैमरा मैं है अकाश वो इपना सिर्ख हुजाने लगे हां जी अचली क्या कि आप जबीन खरीच सकते आप जबीन सस्ती बढ़ती है लेकि जब उस पर कंस्रक्शन होती है तो कंस्रक्शन महंगी होती है यह मेरे को समझ में नहीं आया था मैंसे भी एक गुड़गोबर हो गया था तो एक करोड़ तीस लाक रुपे मगर मैं एसा इंजान हूं कि यह बहुत चोटी सी चीज़ है विससे बड़े-बड़े मेरी लाइफ मैंसे इंसीडेट हुआ है जब वो होते हैं तो मैं घवरात सबस्क्राइब को तो इसे भी चीज़ और वह चीज क्या है जितनी ज़ल्दी हाँ पर गईया आ सके चितनी जल्दी यहां पर वह गईया सके जो इनए वेज बाहर घूम रही है पर प्रशान हो रही है यहां पर आके पीस्फिली रह से थिए उनके लिए इतना हमारी यहां बाउंडरी बन जाए बाउंडरी बनना बहुत चुरूरी है बार से इंसेक्स बगारा नहीं आएंगे उसके लिए और यहां पर गोशाला का सबसे इंपॉर्टन पार्ट गोशेड बन जाए इसमें कई आराम से बैठ सके यहां शांती देखे कितनी ज्यादा है अ वाव तिस सच अ ब्यूटिफुल प्लेस यह चंपा तुझे कैसी लग रही है यह मुझे तो बात अची लग रही है तो उनकी आपस बाता ही तो होती होंगी ना तो यह सब बाते गरेंगे कि वाव दिस इस आ नाइस फेस्षिफ्ट जिदना भी है सेंपल है लेकिन बहुत तो हम करने चाहते हैं और हमारा टार्गेट है विदिन थी टू फोर मंथ इसको करने का तो एक बार फिर आपसे गोहार है आपसे हाथ जोटके प्रारतना है जितने भी लोग एक रुबे से लेके दस लाग तक जो भी लोग आप अफोर्ड कर सकते हैं प्लीस कीजिए और इस गोशाला को जल से जल बनाने में हमारी हेल्प किजिए जब गोशाला बन जाएगी आप लोग जब भी वरिंदावान आए यहां पर आके अपने हातों से सेवा करें उन गईयों की जिनकी सेवा इस वक्त कोई नहीं कर पा रहा है जो सड़कों पर घुम रही है तो जितने मह बहुत गरीब मेरे पास कुछ भी नहीं है वन रुपी एक रुपय आप ही दे सकते हैं और वह एक रुपय देने से आपको एक सेंस ऑफ अटाचमेंट आएगी इस गोशाला से और जब भी आप रिंदवान आएंगे तो आप इस जिगा पर ज़रूरा कर एक बर देखेंगे गया कितने चैंजे रही है और उस दिन का मैं इंतजार कर रहा हूँ तो लेट्स होब कि हम दो ताथ 2-4 महिने में इसको कर सेके स्क्रीन पर सभी नंबर दी हो हैं जहां पर आप इंक्वार कर सकते हैं गोशाला के बारे में बात कर सकते हैं इसके बारे में आइडियास दे सक सबगें हमारे सबी नंबर मेंशन होंगे सब्सक्रीन के ओपर अब प्लीज हमारे सब्सक्राइए जो भी डोनेशन देना चाहता है कि समय सब्सक्राइब हमार पास फाउंडेशन का बैंक का इनकाउंट यिसके मैं आपको डिसीड देंगे वी आर सिक्ष झेट इस्टी एर वो बहुत अच्छा है और आसपास पूरी बांडरी हुई है और बांडरी के एकदम चारो तरफ हमने ऐसा डिजाइन मनाया है कि जिस पे जब भी यहां पर लोग आएंगे परिकर्मा कर सकेंगे और बाउंडरी पेड़ होंगे नीम के पेड़ होंगे, शीशम के पेड़ होंगे सफेदा के पेड़ होंगे, जो ठंडी ठंडी चाय देंगे बबूल के पेड़ होंगे, कितने सुंदर लग रहे हैं न और बीच में होगी हमारी गउशाला यहां बड़ा सा शैड होगा इसमें गईया अराम से बैठी होगी